हे गाईज विलकम बैट तो दी PCIT टेकनिकल ग्यान जैनल मैं सब ना पांड़े आपकी एजुकेटर अज आपके लिए फिर से एक बहुत हैं इंट्रेस्टिंग टॉपिक लेके आई हूँ गाईज ये टॉपिक है कैलक से ही रेलेटेड बस इस वाले लेक्चर में इस वाले से तो जनने वाले खूंक्स package की मदशे आप result क्यासे तीयार करते है आपने कई बार देखा होगा या आप देख आ कि result कश hat का अपलोड हो जाता है इतना जल्दी कैसे कैलकुलेट करके वो सबका नंबर सबको प्रोवाइड कर देते हैं तो गाइज यही कुछ फॉर्मुले होते हैं और सिस्टम की मदद से उनको सौड़ आउट किया जाता है उनका आपको रिजल्ट दिया जाता है तो आईए आप भी तो जाता है तो जैसे कि आप देख पार है स्क्रीन पे यह मैंने चार्ट तयार कर रखा है जैसे ही आपको चार्ट तयार करना है अगर आप प्रैक्टिकल करना चाहते हैं अदरवाइज आप कहीं वर्क कर रहे हैं आप आफिस यूजर हैं तो आपको लिष्ट दिया जाएगा या आप निकालते हैं रिजल्ट निकालने का काम करते हैं तो आपको लिष्ट दी जाएगी जिसकी मदद से आपको रिजल्ट निकालना होगा तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं तो guys जिस function या जो formula हम result निकालने के लिए use करते हैं उसे कहते हैं if function और उन्हीं की मदद से हम result निकालते हैं दो या दो से अधिक या चाहे जितने भी persons हो उनकी result हम if formula से निकाल सकते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं अपना session formula के लगा के तो क्या करेंगे guys वही अपना if लगाएंगे आप और जैसे आप function on करेंगे यह कह रहा है test to than value otherwise value उसको आपको ध्यान नहीं देना में जैसा पता रही हो आप करते जाएंगे हम क्या करेंगे इनका numbers का cell address लेंगे और greater than लगाएंगे equal लगाएंगे हमें पता है guys की जो cc होती है उसमें अगर आपका 85 है या 85 से अबब है आपका number तो आपको yes grade दिया जाता है और यदि 75 है या 75 से उपर आपका number है तो आपको a grade दिया जाता है ऐसी चलता जाता है या 65 है 65 से अबब है तो guys आपका b grade बन जाता है 55 है या 55 से अबब है तो guys आपका c grade बनता है और अगर आपका 50 है guys और उससे अबब 55 के बीच में है तो आपका d grade बनता है और जैसे ही 50 के नीचे पहुंची आपका marks तुरंत वो हो जाता है f grade तो guys उन्हीं के हिसाब से हम निकालेंगे तो हमने क्य दिया यहां पे अगर इनका नंबर 85 से बड़ा हो या बराबर हो तो कॉमा लगाएंगे फिर हम inverted कॉमा लगाएंगे हम कहेंगे इनका फिर आए यस ग्रेड गाईज आपको समझने चलना है मैंने यहां पे क्या कंडिशन अप्लाई की है कि यदि इनका नंबर जैसे मुझे दिखाई दर 88 वैसे यस ग्रेड है यह तो मुझे पता है लेकिन हम एक का ऐसे लिख देंगे गाईज तो क्या हम सब अगर हजार इस्टूडेंट है दो हजार है उनका ऐसे हम थोड़े निकालते चलेंगे तो हम क्या करेंगे एक पर फार्मुला प्लाई करेंगे बाकि ड्रेक्ट करवा देंगे रिजल्ट अपने आप आ जाएगा तो क्या कह रहा है यदि इनका नंबर जिनका मैंने सेल एड प्याएंगे ये फ्यान में रखेंगे कि जहां मैंने और 85 अध्क करने के बाद it यह मेरा पहला था फिर मैं यहां पर क्या करूंगी गाईजफ लगाओंगी और फ्रसे मैंफ फंक्शन ऑं करूंगे अभी हमें बंद नहीं करना है जब तक हमारे functions पूरे complete लिए फिर मैंने कहा यद इनका number बड़ा हो या बराबर हो किसके guys 75 के मैंने कहा यद इनका जो number है जो person का जो number is 75 से बराबर हो या 75 से बराबर हो 75 के बराबर हो या 75 से बड़ा हो तो फिर वही inverted कॉमा इनका आए A grade यह मेरा दूसरा condition हो गया फिर मैं तीसरा दूँगी इफ यह जो इनका marks है वो बड़ा हो या बराबर हो 65 के इस बार मैंने कहा कि यदि इनका नंबर 65 के बराबर हो या 65 से बड़ा हो कॉमा लगाया मैंने फिर मैंने condition दिया कि इनका I B grade फिर मैंने कॉमा लगाया गाईस यह याद रखना जितनी बार आप condition apply कर रहे हैं आपको function on करके रखना है फिर यह हो गया अब क्या करेंगे हम next करेंगे आगे फिल लिख रहा है फिर से हमने function on किया इस बार कहा रहे हैं कि यदि इनका नंबर बड़ा हो या बराबर हो 55 के तो इनका नंबर आए C sorry guys C आये इनका फिर मैंने comma लगाया और अभी function जब तक fail वाला नहीं हम कर लेते गाई सब तक हमको करते रहना है हमने फिर function on किया और हमने कहा कि यदि इनका नंबर बड़ा हो या फिर बराबर हो 50 के बड़ा हो या फिर बराबर हो 50 के तो इनका नंबर आए guys D grade इनका कौन सा grade आए D grade और फिर अब हम सबसे last वाला करेंगे if function on करेंगे इनका नंबर less than or equal मतलब कम हो या बराबर हो 49 के अब जैसे ही इनका नंबर 49 के बराबर हुआ या 49 के नीचे हुआ तुरंत इनका guys आजाए F grade ये इतना हो गया मैंने क्या कहा फिर से आप देखेंगे मैंने कहा कि इनका नंबर यदि 85 के बराबर हो या 85 से बड़ा हो तो yes grade आए मैंने फिर से कॉमा लगाया फिर से मैंने फंक्शन फिर से कंडिशन दिया कि यद इनका नमबर बड़ा हो या बराबर हो तो इनका आए किस से बड़ा हो या बराबर हो 75 के तो इनका A ग्रेड आए फिर मैंने third condition apply किया कि यदि इनका number 65 के बराबर हो या उससे बड़ा हो तो इनका B grade है फिर मैंने condition दिया कि यदि इनका number 55 हो या 55 से बड़ा हो तो फिर इनका C grade है फिर fourth मैंने दिया यदि इनका number 50 हो या 50 से बड़ा हो तो इनका D grade है और लाश में मैंने less than operate का यूज किया guys मैंने यहाँ operator जो दिया है वो less than और equal दिया है क्योंकि मैं जैसे greater than करती 50 आजाता तो यह pass में चले जाते इसलिए मुझे यहाँ less than लगाना पड़ा कि यदि इनका number 49 के बराबर हो या 49 से कम हो तो इनका यफ grade है अब guys यह हमारी conditions पूरी हो गई है अब हम क्या करेंगे function जितनी बार हमने on किया है उतनी बार off करेंगे अब off करते जाएंगे वो dark होता चला जाएगा अब देख सकते हैं यह dark हो गया दूसरा dark हो गया तीसरा dark हो गया चथा 15,16 सारे dark हो गया देख लीजे 1 हो गया 2 हो गया 3 हो गया 4 हो गया 5 हो गया और यहाँ 6 और मैंने 6 functions जो आफ किये एक 2,3,4,5,6 अब हम इंटर करेंगे guys अ इस अब ही कहीं गलती हूई होगी तो हमारे रिजल्ट नहीं आएगा ग्रेट नहीं निकाल सकते हमारा फिर फॉर्मुला गलत हो जाएगा फिर देखे लिजिए कॉपी में और जहां जो कॉमा है गाइस उसको आपको ध्यान में रखना है इन्वेटेट कॉमा आउन आफ करते टाइम बीच में कॉमा आपको नहीं लगाना है आप जैसा कि देख पार है स्क्रीन पर तो आपको इसका स्क्रीन साट लेके रख लीजिए अपनी कॉप मैंने फंक्सन लगा था पहला कि जिसका भी नंबर 85 से के बराबर हो या 85 से बड़ा हो तो उसका यस ग्रेड आए फिर मैंने लगाया जिनका भी मार्क्स जो है वह 75 से बड़ा हो या बराबर हो तो एक ग्रेड आए आप देख सकते आया फिर मैंने लगाया था कि यदि किसी पर्षन का नंबर 65 हो या 65 से बड़ा हो तो उनका आए B grade लेकिन यहां 65 से कम है गाइस तो C grade आया क्योंकि मैंने 55 से ले कर और 64 तक C grade का ऑप्रेशन चला था आपका फिर यहां D grade क्यों आया गाइस क्योंकि यहां 55 पर हमने लगा रखा था आपका B grade sorry C grade जो कि क्या हुआ आपका 55 से कम यहां 54 हुआ तो वो आपका D grade हो गया ऐसे देख सकते हैं आप B, C, B और यहां देखे F grade है क्यों है क्योंकि यहां मैंने operate लगाया था operate कर रखा था मैंने जो functions, conditions लगाया थी मैंने कहा था कि जिसका भी नंबर 49 के बराबर हो या 49 से कम हो तो उसका F grade है I hope guys आपको यह समझ में आ गया होगा, कैसे result निकालते हैं वो आपको एकदम clearly अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको शीजे guys जो मैं आपको और थोड़ा बता दूँ कि जैसे हमने त्रपल सी का निकाला वैसे आप subject wise भी निकाल सकते हैं जैसे आपका होता है किसी इंटर का निकाल रहे हैं तो उसमें 500 उका होता है तो 500 में 60 प्लस कब जाता है तो एसे आप निकाल सकते हैं ग्रेडिंग करकर के तभी तो हम ना बनाते हैं कि हमारा इतना ग्रेड आया हमारे 82 आया हमारे 85 आया क्यासे आया इसी की मदद से आया या आप अगर 10th पे हैं 10th के बेश से कर रहे हैं तो वहां आपका 600 से चलता है आपके लगेड करते हैं गाइस यूपी बोड है 42 से बोर्ड काउन सा बोर्ड है हो आपके बोर्ड पे डिपर डिपेंड करता है उसी इफफप्वमूले का यूज करके निकाल सकते हैं गाईज ये था इफफवर्मूला आई होग आपको समझ में आ गया होगा इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आई और अगर आपको दिक्कत आई भी गाईज तो प्लीज हमको comment section में पूछ लीजिए उसका answer आपको दे देंगे और अगर आपको session अच्छा लगा हो तो please like करें और अपने दोस्तों के साथ share भी जरूर करें ताकि उनको भी इसके बारे में अच्छे से जानकारी हो जाए कि if function का यूज करते क्यों है और अगर इसका यूज करते हैं तो result कितना अच्छा आता है तो बस चलते चलते आपसे इतना ही कहना चाहूंगी प्लीज वीडियो को like करें share करें अपने friends के साथ भी सेयर करें और जो भी व्यूवर्स चैनल पर नए है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही वेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि रोज आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन अब तक जल पहुत जाए थाइंक्यू सो मच गाईज